गुरूर ब्रम्हा, गुरूर विश्णो, गुरूर देवो महेश्वरा, गुरू साक्षात परब्धम्हा, रस्मई श्री गुरवे नमा मैं जादू गरू मलतू रजीव, मेरे चैनल टूट ओफ मैजिक में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आज मैं चक्चा करने जा रहा हूँ एक जादू, जिसका नाम है स्लेट राइटिंग या गोस्ट राइटिंग एक स्लेट के उपर हवा में जो लिखता है, वो स्लेट में आ जाता है, तो दोस्तों, पहले मैं जादू दिखाऊंगा, उसके बाद उसका रहस्य आपको बताऊंगा, तो चलिए जादू की तरफ, यह दो स्लेट है दोस्तों, जब हम बच्पन में स्कूर में पड़ते थे, तो उसी स्लेट में आ, आ, ई, ई, लिख करके, हम सीखते थे, अभी मैं इसके उपर कुछ लिख रहा हूँ, अब मैं इस जादू का रहस्य आपको बताने जा रहा हूँ, उसे पहले, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे, तो मेरे चैनल को सब्स्राइब जरूर कर दीजिएगा, और, पास में, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि, आगे मैं अपलोड करने वाले एक जाद से जादा जादू और उसका रहस्यों का खुलासा करने वाला वीडियो के नोटिफिकेशन्स, सबसे पहले, और समय समय पर आपको मिलता रहे, तो चलिए दोस्तों, इसके रहस्य की और, इस जादू करने के लिए आपको चाहिए, ऐसे दो स्लेट, और, एक तीसरा स्ल दो स्लेट को आई सही रख दीजिये और, तीसरा जो स्लेट है, उसका जो फ्रेम है, यह जो फ्रेम, इसको निगाल दीजिये, और अंदर वाला जो माल है, उसको खाली ले लिए, और इसको को रफ जगह पर, रफ समंड की या जम्यीन भी चलेगा, उसमें गिस करके चोटा करना है चारों तरफ से और इतना चोटा करना है कि यह फ्रेम के अंदर वो बिल्कुल बराबर बैड़ जाए है यह से कि यह है यह जो है इसके अंदर बिल्कुल ऐसा बढ़ जाता है यह अईटम शुरू करने से पहले यह दोनों स्लेट ले करके जिसके उपर जो कुछ भी आपको लिखना है वो लिख दीजिए और यह जो टुकडा स्लेट है इसको इसके उपर इसे डग दीजिए और दूसरा स्लेट को भी हाथ में ले करके इस तरह से दिखा दीजिए दोनों सेड़ हाली है अब इस लेट को यहां पर रखिए इसके उपर दूसरा स्लेट आइशा डग दीजिए इसके बाद इस लेट को एक त्वार आई सब पलेट ना है ताकि जो स्लेट का टुकडा है वो उलड़ जाए ताकि अभी आप इसको उठाएंगे तो लिखावा पोर्षन उपर तो इस तरह से उलड़ कर रख दीजिए और चोक लेकर केस के उपर हवा में लिख दीजिए उपर वाला स्लेट को ऐसा उठा दीजिए और इस तरह से कर दीजिए झालcka्र टम जुका है झाल्ड़ में अजिए उपर उपर आधंगे केस के उपर आज़गे दीजिए कर दोगज़ दीजिए और आ देलिए कर दो भाला पोराकर वाल ठीजिए